नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का I B G S center में स्वागत है। मेरा नाम इंद्रभान। जो इस चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक इस इस lecture को शेयर करें। दोस्तों जो जो इस lecture को देख रहे हैं वो कृपया करके मोबाइल के डेटा 360p पे देखें, क्योंकि ये चैनल अभी नया है, जिसके कारण यूट्यूब अभी हमें 240p नहीं दे रहा है। तो आज का जो practice set है वो क्या है, वो है ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल पे सामान्यतः इस lecture ये practice set है। तो स्टार्ट करते हैं। इसका पहला क्वेश्चन जो है कह रहा है आर्य का शाब्दिक अर्थ होता है। तो आर्य का शाब्दिक अर्थ क्या क्या होता है? ऑप्शन दिया है विद्वान, श्रेष्ठ, योद्धा और यज्ञ करने वाला। ये पीजीटी का क्वेश्चन है दोस्तों, 2004 में आया था। तो आर्य का जो शाब्दिक अर्थ है वो श्रेष्ठ है। क्या? श्रेष्ठ। आर्य का शाब्दिक अर्थ श्रेष्ठ, ये बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है वैदिक शब्द <clears throat> वैदिक शब्द शब्द ऋत का आशय है। तो ऑप्शन दिया है नैतिक नियम, ऋतुएं, पुरोहित और ऋण। तो बात करते हैं दोस्तों, क्योंकि जो ऋग्वेद यानी कि वेद जो लिखे गए हैं, वेद की जो यानी कि लिपि है वो ब्राह्मी लिपि है, जिसके कारण जिसके कारण उसके अर्थ अलग निकलते हैं। यानी कि यहाँ पे अभी हम देखते हैं ऋत, ऋत का सामान्यतः अगर हिंदी से देखें तो ऋतुएं निकलता है, लेकिन ये ऑप्शन गलत है। इस ऋत का अर्थ होता है नैतिक नियम। क्या? नैतिक नियम। इसका ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन में दोस्तों एशिया माइनर से संबंधित क्वेश्चन है, ये भी बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कह रहा है एशिया माइनर से प्राप्त वोगाज कोई अभिलेख में जिन वैदिक देवताओं का आह्वान किया गया है वो हैं। आवाहन का मतलब है उल्लेख है। क्या उल्लेख है? तो ऑप्शन ए है अग्नि रुद्र सोम, ऑप्शन बी है मित्र पूषा सोम, ऑप्शन सी है इंद्र वरुण सूर्यम, ऑप्शन डी है इंद्र नासत मित्र और वरुण। दोस्तों वोगाज कोई अभिलेख में <clears throat> चार भारतीय देवताओं का उल्लेख किया गया है, तो कौन कौन से हैं? इंद्र, नासत, मित्र और वरुण। तो इस प्रकार इसमें ऑप्शन डी सही हुआ। कौन सा ऑप्शन इसमें डी सही है? और ऋग्वैदिक काल में इंद्र सबसे महत्वपूर्ण देवता थे, उसके बाद वरुण दूसरे महत्वपूर्ण देवता थे। इंद्र का जो उल्लेख हुआ है वो कितनी बार किया गया है? ढाई सौ, लगभग ढाई सौ बार इस का ऋग्वेद में इंद्र का उल्लेख किया गया है। इसी प्रकार वरुण भी माने जाने देवता थे, लेकिन उत्तर वैदिक काल आते आते इंद्र, वरुण और नासत इन सभी का क्या कहते हैं आप, ये इन इन सभी का जो है ख्याति जो है गिरने लगा था। इनके स्थान पे कौन कौन आ गए थे? इंद्र, वरुण और मित्र के स्थान पे ब्रह्मा, विष्णु, महेश आ गए थे। कौन? ब्रह्मा, विष्णु, महेश उत्तर वैदिक काल या उत्तर वैदिक काल में पूजे जाने लगे थे। नासत्य जो हैं, ये नासत्य जो हैं, नासत्य को शल्य शल्य चिकित्सक देवता यानी कि औषधियों का देवता भी कहा जाता है। आगे क्वेश्चन कह रहा है, समुद्र समुद्र प्रयत्न पृथ्वी के शासक को एक राट कहा गया है किसमें? समुद्र प्रयत्न पृथ्वी के शासक को एक राट कहा गया है किसमें? तो ऐतरेय ब्राह्मण में कहा गया है। समुद्र प्रयत्न पृथ्वी के शासक को एक राट, तो ऐतरेय ब्राह्मण में इनको कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अवेस्ता और ऋग्वेद में समानताएं हैं। अवेस्ता किस क्षेत्र से संबंधित है? तो अवेस्ता और ऋग्वेद में समानता है। तो ऑप्शन दिया है, ऑप्शन ए है भारत से, ऑप्शन बी है ईरान से, ऑप्शन सी है इजराइल से, ऑप्शन डी है मिस्र से। तो इसमें जो ऑप्शन है दोस्तों बी सही है। क्या बी सही है? अवेस्ता जो है वो ईरान का ग्रंथ है और ऋग्वेद जो है वो भारतीय ग्रंथ है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है ऋग्वेद का मूल लिपि है। ऋग्वेद का मूल लिपि क्या है? अभी हम पीछे बात किए थे ब्राह्मी, ब्राह्मी लिपि है इसका ऋग्वेद का। तो इस प्रकार इसका ऑप्शन डी सही हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है सूची मिलान करना है। क्या करना है दोस्तों? इसमें सूची मिलान करना है। तो एक एक करके इसमें हम बात कर लेते हैं, सूची इसका मिलान कर लेते हैं। ए में दिया है क्या? ए में दिया है अथर्ववेद, बी में दिया है ऋग्वेद, सी में दिया है यजुर्वेद और डी में दिया है सामवेद। तो एक एक करके हम बात कर लें। अथ यानी कि जो अथर्ववेद है, अथर्ववेद में किसका उल्लेख हुआ है? तो अथर्ववेद में औषधियों से संबंधित जानकारी हमें प्राप्त होता है, ठीक है। <clears throat> ये किसमें है? अथर्ववेद में। और सामवेद में, सामवेद में संगीत का हमें अध्ययन यानी कि संगीत की जानकारी प्राप्त होती है। सर्वप्रथम संगीत का जो उल्लेख है वो सामवेद में देखने को मिलता है। इसी प्रकार से, इसी प्रकार से ऋग्वेद में ईश्वर की महिमा किया गया है और यजुर्वेद में बलिदान यानी कि बलि का वर्णन किया गया है। तो इस प्रकार ए का तीसरा है, बी का पहला है। ऑप्शन देख लेते हैं, ऑप्शन इसमें कौन कौन सा है? ए का तीसरा, बी का पहला, तो ऑप्शन इसमें ए, ए दिख रहा है। कौन सा ऑप्शन इसमें ए सही है? पहल, तीसरा, पहला, दूसरा और चौथा, ठीक है, देख लो। तीसरा अथर्ववेद का तीसरा, ऋग्वेद का पहला और यजुर्वेद का दूसरा और सामवेद का चौथा ही है संगीत। तो यहाँ से यह क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, मिलान करने के लिए पूछा जाता है, या ऐसे पूछ लेगा कि एक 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 अलग अलग क्वेश्चन करके देगा कि संगीत की सर्वप्रथम संगीत का जानकारी हमें कहाँ से प्राप्त होता है, ऋग्वेद से, या ऐसे देगा। औषधियों, औषधियों से संबंधित जानकारी हमें किस वेद से मिलता है, तो ऋग्वेद, अथर्ववेद से। इसी प्रकार से बात करेगा कि ये बलि, बलिदान विधि जो है, बलि विधि जो है वो किस वेद से हमें जानकारी प्राप्त हुई? यजुर्वेद से। ईश्वर की महिमा किस वेद किस वेद में किया गया है? तो ऋग्वेद में, क्योंकि इसी में ही ढाई सौ बार कम से कम ढाई सौ बार किसका इंद्र का वर्णन किया गया है ऋग्वेद में। उसके बाद वरुण, मित्र, नासत्य, इन सभी का वर्णन आगे किया गया है। आगे क्वेश्चन चलते हैं। इसमें क्या है, नदियों का मिलान करना है, ठीक है। ये वैदिक नदियां हैं, ये आधुनिक नाम इनके हैं, ठीक है। वैदिक नदियां जो वैदिक नदियों के ये नाम हैं और ये आधुनिक नदियों के नाम हैं, वही नदी हैं, ठीक है। एक एक करके इसमें हम मिलाते हैं। कुंभा, कुंभा जो मिलता है, कुंभा को आधुनिक नाम क्या है? काबुल। काबुल जो नदी है उसे वैदिक काल में कुंभा के नाम से जानते थे, ठीक है। सदा नीरा, सदा नीरा इसमें गंडक, गंडक को सदा नीरा कहा जाता है। और परुष्णी, परुष्णी को रावी, वैदिक वैदिक काल में परुष्णी नदी थी और उसे आधुनिक में रावी के नाम से जानते हैं। और सतुद्री को सतलज के ही नाम से जानते हैं। तो इसमें हम देख लेते हैं कौन सा सही है। तो इसमें देखा जाए तो पहले का दूसरा और बी का तीसरा, डी का सदानीरा का पहला और डी का चौथा। तो इस प्रकार पहले का दूसरा और दूसरे का तीसरा। तो ऑप्शन इसमें हम देख लें, ऑप्शन कौन सा है, पहले का दूसरा और दूसरे का तीसरा, इसमें ऑप्शन बी दिख रहा है। कौन सा ऑप्शन है? बी, ठीक है, ऑप्शन बी ही इसमें सही है। आगे क्वेश्चन बात करते हैं। कुछ प्राचीन नदी नदियां हैं दोस्तों, इसमें दिया है, तो हम अपने नोट से इसमें हम आपको दिखा दे रहे हैं, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट ज़्यादा क्लियर होगा। तो वितीस्ता जो है नदी, वितीस्ता नदी जो है उसको हम झेलम के नाम से जानते थे। क्या पूछेगा झेलम को वैदिक काल में किस नदी, किस नाम से जाना जाता था झेलम नदी को? तो वितीस्ता नाम को। या ऐसे कहेगा वितीस्ता का अर्थ, वितीस्ता को हम किस नदी, वितीस्ता नदी हम, वितीस्ता नदी को हम किस नाम से जानते हैं? तो झेलम नदी। इसी प्रकार अस्कनी, अस्कनी ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अस्कनी चेनाब या चंद्रभाग भाग जो नदी है उसे कहा जाता है। परुष्णी, परुष्णी, परुष्णी को रावी या इरावती, और रावी के ही किनारे यानी कि परुष्णी नदी के ही किनारे दसराग युद्ध हुआ था, <clears throat> ठीक है, जिसमें राजा सुदास विजयी हुए थे, ठीक है। और सतुद्री, सतुद्री को सतलज कहा जाता है, बिपाशा को ब्यास, ठीक है। इसमें कुछ और चीज़ें हैं, इसको आप जान लीजिए। कह रहा है इसमें है ब्यास, ब्यास नदी के किनारे ही बिपाशा, जिसका अर्थ वैदिक काल में जिसे बिपाशा के नाम से जानते थे। तो इंद्र ने उषा के रथ को ब्यास नदी के इंद्र ने उषा को ब्यास नदी के किनारे ही हराया था और उषा के रथ को रथ को टुकड़े टुकड़े में बांट दिया था। परुष्णी यानी कि रावी नदी के किनारे दसराग युद्ध हुआ था। दसराग युद्ध में भरत कबीला एक साइड में था और पांच आर और पांच अनार कबीला यानी कि दस कबीले एक साइड में थे। अस्कनी, अस्कनी जो नदी है यानी कि अस्कनी का अर्थ क्या हम बोले थे अभी, चेनाब। चेनाब जो नदी है इसका उल्लेख जो है आठवें मंडल में हमें देखने को मिलता है। आगे क्वेश्चन बात करते हैं, इसमें क्या है, इसमें बात किया है वही दस राग युद्ध के बारे में है। तो राजा सुदास जि, जिनके विषय में ऋग्वेद में वर्णन है कि उसने दस राजाओं को पराजित किया, तो किन जन से संबंधित थे, यानी कि राजा जो सुदास से थे वो उनका जन कौन था, तो उनका जन था त्रिशु, त्रिस्तु। क्या था, त्रिस्तु। आणु, द्रुहु और यदु, ये इनके विपक्ष में थे। कौन, आणु, आणु, अनु, द्रुहु, यदु, तुर्वस, ठीक है। तो पूर्व जो ये थे ये पांच कबीला आर्य कबीला हैं, ये आर्य कबीले हैं ये तीनों, ये किसके, त्रिस्तु यानी कि भरत कबीले के खिलाफ में थे, ठीक है। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इसमें भी क्या करना है, इसमें इस क्वेश्चन में कह रहा है कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है, यानी कि ये जो चार ऑप्शन है उसके सामने जो ये दिए गए हैं इसमें एक ऐसा ऑप्शन है जो सुमेलित नहीं यानी कि सत्य नहीं है। तो बात कर लेते हैं पुष्क कला कलावती, तो इसके सामने है चरसदा, तो ये सही है, ठीक है। साकल, साकल के सामने है सियालकोट, ठीक है। तो ये प्राचीन नगर है और स्थिति वर्तमान में यहाँ पे स्थित ये है, ठीक है, तो ये भी सही है, ठीक है। ताम्रलिप्त, ये इसे आधुनिक में तामलुक, ठीक, तामलुक के नाम से भी जा-, जानते हैं। विजयपुरी, तो ये धरणी कोट इसमें दिया है, यही ऑप्शन गलत है, यानी कि ऑप्शन डी इसी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, यही सु-, सही सुमेलित नहीं है, ठीक है। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो इसमें कह रहा है कि बौद्ध स्तूप को काला कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए, कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए और नीचे दिए गए कूट को सही, कूट की सहायता से, क्या कूट की सहायता से सही उत्तर का चयन करना है। तो जो बौद्ध स्तूप बने हैं उनका सही से कालक्रम हमें इसमें से लगाना है, कालक्रम से लगाना है। तो पहला है ऑप्शन अमरावती, दूसरा है सारनाथ, तीसरा है सांची, चौथा है नालंदा। तो बात कर लेते हैं, इसमें सबसे जो पुराना है वो सांची का स्तूप है, ठीक है, कालक्रम के अनुसार। तो सबसे पुराना सांची का स्तूप है, दूसरे नंबर पे अमरावती है, तीसरे नंबर पे तीसरे नंबर पे सारनाथ है और चौथे नंबर पे नालंदा है। तो ऑप्शन देख लेते हैं दोस्तों कौन सा है इसमें। पहले का सी है, दूस-, पहले पे सी है, दूसरे पे ए है। तो इस प्रकार ऑप्शन अगर हम देख रहे हैं ए इसमें ही सही है, सी ए बी और डी। पहले पे, पहले स्थान पे यानी सबसे पुराना सांची है, फिर दूसरे नंबर पे अमरावती है, तीसरे नंबर पे सारनाथ है, चौथे नंबर पे नालंदा है। ये यूजीसी नेट का क्वेश्चन है, हो सकता है ये TGT PGT में पूछा जा सकता है, क्योंकि जो एग्जाम जो नेट और पीसीएस आईएएस में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो सामान्यतः TGT PGT में भी पूछ लिए जाते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, इसमें सूची वन और सूची दो का सही सुमेल, क्या कह रहा है, इसमें कह रहा है कि सूची फर्स्ट और सूची सेकंड से सुले-, सुमे-, सुमेलित कीजिए और दिए गए कूट में सही उत्तर को चुनिए। ठीक है, तो एक एक करके हम इसमें देख लेते हैं कौन सा इसमें कौन सही है सूची। तो सौत्र, सौत्र सूत्र, गृहस्थ सूत्र, धर्म सूत्र और शुल्ब सूत्र। ठीक है, तो ये जो सूत्र यानी कि सूत्र दिए हैं, जो हम वेदांग के छह भाग हैं, जैसे शिक्षा, कल्प, निरुक्त, व्याकरण, ठीक है, तो उसी प्रकार से जो वे-, वेदांग में कल्प है, कल्प के भी तीन भाग हैं। तो उसमें कौन-कौन से भाग हैं कल्प के तीन भाग, उस यहाँ पे हम जानकार, जानकारी ले लेते हैं, क्योंकि उसी से कल्प से ही संबंधित ये क्वेश्चन है। तो कल्प के तीन भाग हैं, कौन-कौन? स्रोत सूत्र और शुल्ब सूत्र और गृहस्थ, गृहस्थ सूत्र। ठीक है, गृह सूत्र, ये तीन सूत्र किसके हैं? ये कल्प से संबंधित है। कल्प के तीन भाग हैं, यही तीन भाग हैं। इसको आप अगर TGT PGT की तैयारी कर रहे हैं तो इसे एकदम रट लीजिए, ठीक है, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और आगे आने का भी चांस है, क्योंकि TGT PGT में अंदर जाके घुस के पूछता है और इतना, इतना इसका व्याख्या कोई बताएगा नहीं दोस्तों। तो स्रोत सूत्र और गृहस्थ सूत्र, गृह सूत्र, धर्म सूत्र और शुल्ब सूत्र, तो इसमें क्या-क्या, अ, वर्णन किया गया? तो सौत्र सूत्र में, स्रोत सूत्र में क्या है, बलि से संबंधित इसमें बात किया गया है, ठीक है। और गृह सूत्र में यज्ञ वेदी से को मापा, मापना गया, यानी यज्ञ वेदी को मापना किसमें, गृह, गृह सूत्र में इसका उल्लेख है। इसी प्रकार से ये जो आपका शुल्ब सूत्र है ये घरेलू अधिकार से है और धर्म सूत्र जो है वो धर्म विध से संबंधित है। तो पहले का दूसरा, दूसरे का पहला और तीसरे का चौथा, चौथी, चौथे का तीसरा, इस प्रकार इसमें ऑप्शन सही है। तो देख लेते हैं, पहले का दूसरा, दूसरे का दूसरे का, पहले का दूसरा, दूसरे का पहला।
नहीं, इसमें थोड़ा सा गलत है दोस्तों, सॉरी, पहले का दूसरा दूसरे का इसमें तीसरा होगा, ठीक है। इस प्रकार अभी हम यहाँ पे संशोधन कर दे रहे हैं, तो आप देख लीजिए। तो इसमें पहले का दूसरा है और दूसरे का तीसरा है, ठीक है, पहले का दूसरा और दूसरे का तीसरा, तो इसमें ऑप्शन कौन सा है? ऑप्शन इसमें ए सही है, ठीक है। और तीसरे का चौथा है, तीसरे का यानी कि धर्म सूत्र संबंधित है धर्म या विधि से, और शुल्ब सूत्र, शुल्ब सूत्र जो है ये यज्ञ वेदी को मापने से संबंधित है। तो ऑप्शन इसमें कौन सा सही है? इसमें ऑप्शन जो है सही वो ऑप्शन ए सही है। ऑप्शन इसमें ए सही है, पहले का दूसरा और दूसरे का तीसरा सही है, तीसरे का चौथा और चौथे का पहला सही है। तो यहाँ पे हम बता दिए कि ये जो आप यहाँ पे देख रहे हैं स्रोत सूत्र और गृह सूत्र, गृह सूत्र और शुल्ब सूत्र, ये तीनों जो हैं कल्प के ही भाग हैं। किसके? कल्प के भाग हैं। कल्प यानी कि जो वेदांग का एक भाग है कल्प, तो कल्प के तीन भाग हैं, स्रोत सूत्र, धर्म, गृह सूत्र और शुल्ब सूत्र, ठीक है। तो इसमें अब बात कर लिया कि ऑप्शन कौन सा सही है, ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसमें कह रहा है, इसमें कह रहा है कि प्राचीन भारत में जो विधवा पुनर्विवाह कर लेती थी उसे कहा जाता था, उसे क्या कहा जाता था? इस उसे पुनर्भू कहा जाता था। क्या कहा जाता था? पुनर्भू कहा जाता था, ठीक है। जो प्राचीन ऋग्वेद में पुनर्विवाह का उल्लेख है, ठीक है। तो उस समय जो वर्ड यूज होता था पुनर्भू उनके लिए यूज होता था। अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन में कह रहा है कि भारतीय गणितज्ञ ने दशमलव, किस भारतीय गणितज्ञ ने दशमलव स्थानिक मान की खोज की थी, ठीक है। दशमलव स्थानिक, ठीक है, तो किसने खोज किया था? आर्यभट्ट ने इसका खोज किया था। जीआईसी lecture 2009 में ये, ये क्वेश्चन आ चुका है, तो ऑप्शन इसमें डी सही है। गार्गी, गार्गी ऋग्वैदिक काल में एक विदुषी थी। पिंगल, पिंगल एक ऋषि मुनि है। जनक, जनक विदेह के राजा जनक थे, ठीक है। विदेह के राजा कौन थे? विदेह माधव। विदेह माधव एक, एक जगह पे चर्चा हुआ है विदेह माधव का ऋग्वेद में, ठीक है। तो वहाँ के जो राजा थे जनक थे, यानी कि सीता, सीता माता जो हैं उन्हीं के पिता हैं ये जनक, राजा जनक। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें अब कह रहा है किस यज्ञ में, किस यज्ञ में 25 यूपों, यूपों का के प्रयोग का विधान है, ठीक है। तो राजसूय यज्ञ, पुरुषमेघ यज्ञ, अश्वमेघ यज्ञ, वाजपेय यज्ञ।
तो इसमें जो ऑप्शन सही है दोस्तों वो ऑप्शन है बी सही है, पुरुष मेघ यज्ञ से संबंधित है 25 यूपों से, यूपों का, ठीक है। 25 यूपों का उपयोग जो किया जाता था वो पुरुष मेघ यज्ञ के लिए किया जाता था। ये जो यज्ञ है राजसूय यज्ञ, अश्वमेघ यज्ञ, पुरुष मेघ यज्ञ और वाजपेय यज्ञ, ये अलग अलग चीज़ों के लिए किया जाता था। इसका वर्णन हम अभी एकदम लास्ट में करेंगे। कहाँ? एकदम लास्ट में जब ये, ये lecture रहेगा तो वहाँ पे हम यज्ञों के बारे में बताएंगे और आपका कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएगा वहाँ से। जैसे अश्वमेघ यज्ञ ये राजनीति विस्तार के लिए किया जाता था, ठीक है, अश्वमेघ यज्ञ। और ये राज्याभिषेक के लिए वाजपेयी, अश्वमेघ यज्ञ और वाजपेयी यज्ञ ये दोनों राज, राज्य विस्तार के लिए किया जाता था। और पुरुष मेघ यज्ञ जो है ये सुख समृद्धि का प्रतीक था। राजसूय यज्ञ राज्याभिषेक के लिए किया जाता था। आगे हम इसका वर्णन करेंगे, आगे चलते हैं। कह रहा है भगवापि कोसल को और अहम्प कोसल को किस बौद्ध ग्रंथ का उद्धरण है, उद्धरण करता है? तो ये इसमें ऑप्शन है दीर्घ निकाय, मध्यम निकाय, खुद्दक निकाय, अंगुत्तर निकाय, ठीक है। तो ये पांच है। तो भगवापि कोसल को अहम, अहम रप कोसल को जो है ये शब्द जो है उपयोग कहाँ किया गया है? ये दीर्घ निकाय में किया गया है। कोसल को का अर्थ है कोसल राज्य, ठीक है। तो कोसल राज्य जो भगवान जब गौतम बुद्ध थे तो कोसल राज का राजा कौन था? कोसल राज का राजा प्रसेनजित था, ठीक है, प्रसेनजित, इसे दिमाग में घुसा लो। दीर्घ निकाय, दीर्घ निकाय के पांच भाग हैं, ठीक है। जो गौतम बुद्ध जो उपदेश दिए हैं, जो सबसे बड़ा उसमें उपदेश है उसे दीर्घ निकाय कहा गया है। मध्यम जो छोटे यानी कि मध्यम आकार के जो उपदेश हैं उन्हें मध्यम मध्यम निकाय के अंतर्गत रखा गया है। इसी तरीके से जो बौद्ध धर्म है, बौद्ध ग्रंथ हैं, उनको एक क्रम में यानी कि अंकों के अनुसार बांटा गया है तो या लगाया गया है या वर्णन किया गया है तो उसे अंगुत्तर निकाय के अंतर्गत रखा गया है। खुद्दक निकाय, तो इसी प्रकार से खुद्दक निकाय भी का भी वर्णन हमें देखने को मिलता है। ये स्वतंत्र है, खुद्दक निकाय जो है ये अपने आप में पूर्ण और स्वतंत्र है, ठीक है। अब आगे बात करते हैं। कह रहा है निम्नलिखित में से किस वेद में आहूत यानी बलिदान संबंधी सूत्र को समाहित किया गया है? तो इसमें ऋग्वेद, अथर्ववेद, सामवेद, यजुर्वेद। तो इससे ऑप्शन जो सही है डी सही है, यजुर्वेद इस यानी कि यजुर्वेद में आहुति से संबंधित सूत्र समाहित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें कह रहा है अनेक वैदिक यज्ञों को दर्श में संपन्न किया जाता था, इससे किस दिन का तात्पर्य है? यानी कि जो ये दर्श है, दर्श का अर्थ क्या है? तो दर्श का जो अर्थ है यहाँ पे दोस्तों, दर्श, दर्श का जो अर्थ है वो है अमावस्या से। अमावस्या इसमें ऑप्शन सही है। ये यूपीपीसीएस प्री में 2002 में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, आगे आ भी सकता है। अब बात करते हैं क्या इसमें है क्वेश्चन में कि जनक और याज्ञवल्क्य कथानक कहाँ मिलता है? जनक और याज्ञवल्क्य कथानक कहाँ मिलता है? तो बृहदारण्यक उपनिषद में, या ये कह लें गार्गी और याज्ञवल्क्य का, का उल्लेख या कथा कहाँ पे हमें देखने को मिलता है? तो बृहदारण्यक उपनिषद में। इसके बारे में भी अभी हम आगे चर्चा कर रहे हैं कि इसका उपयोग बृहदारण्यक उप, उप, उपनिषद में क्या-क्या दिया गया है, ऐतरेय ब्राह्मण में क्या है, शतपथ ब्राह्मण में क्या है, कठोपनिषद में क्या है, ठीक है। तो एक एक करके अभी हम आगे चर्चा इसमें करेंगे। तो अगला क्वेश्चन है इसमें नचिकेताख्यान, नचिकेताख्यान किस उपनिषद में मिलता है? तो कठोपनिषद में नचिकेता उप, उप क्या कठोपनिषद में किसका आता है? नचिकेता आख्यान का वर्णन किसमें मिलता है? तो कठोपनिषद में। बृहदारण्यक उपनिषद में अभी हम देखे, देख ही लिए गार्गी और किसका, गार्गी, गार्गी और याज्ञवल्क्य का यहाँ पे संवाद है। और छांदोग्य उपनिषद ये सबसे पुराना, अगर देखा जाए उपनिषदों में तो सबसे पुराना जो है छांदोग्य उपनिषद है। इसी को पांचवा वेद कहा जाता है। छांदोग्य उपनिषद को ही हम पांचवा वेद के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। इसको अपने दिमाग में छाप लो, पांचवें वेद किस, किसे कहा जाता है? तो छांदोग्य उपनिषद। या ऐसे पूछ ले क्वेश्चन कि कौन सा उपनिषद, उपनिषद सबसे पुराना है? तो छांदोग्य उपनिषद। छांदोग्य उपनिषद के ही अंतर्गत भगवान कृष्ण और गौतम बुद्ध दोनों की चर्चा देखने को मिलता है, क्योंकि छांदोग्य उपनिषद में कृष्ण के जगह भगवान बुद्ध को स्थान दिया गया है, ठीक है। अब बात करते हैं आगे, जो अभी ये उपनिषद दिया गया है कौन कौन से उपनिषद किस वेद से संबंधित है, तो हम यहाँ पे एक एक करके चर्चा कर लेते हैं। जैसे ऋग्वेद, ऋग्वेद से ऐतरेय उपनिषद और कौशिकी, कौशिकी उपनिषद जो है ये ऋग्वेद से संबंधित है। और बात करते हैं तो यजुर्वेद, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से बहुत क्वेश्चन आता है। जैसे यजुर्वेद, यजुर्वेद का जो उपनिषद है कौन, कौन सा है? श्वेताश्व, श्वेताश्व श्वेतासु श्वेतस्वरोपनिषद, क्या? श्वेताश्वरोपनिषद जो है ये यजुर्वेद से ही संबंधित है। बृहदारण्यक उपनिषद जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बृहदारण्यक उपनिषद इसे दिमाग में घुसा लो, ये यजुर्वेद का ही उपनिषद है, ठीक है। यजुर्वेद जो है वो दो भागों में है, कृष्ण शुक्ल, कृष्ण यजुर्वेद और शुक्ल, और दूसरा क्या है, शुक्ल यजुर्वेद, ठीक है। और ये जो बृहदारण्यक उपनिषद है ये किस भाषा में लिखा गया है? ये गद्य में लिखा गया है। किसमें? गद्य में लिखा गया है। और इसी में कठोपनिषद में यम नचिकेता का उल्लेख किया गया है, ठीक है। यह भी यजुर्वेद का ही उपनिषद है। याज्ञवल्क्य एवं गार्गी का भी उल्लेख हमें बृहदारण्यक उपनिषद में देखने को मिलता है। और तमसो मा ज्योतिर्गमय, जो तमसो मा ज्योतिर्गमय जो डीआरडीओ का एक ये क्या है, लोगो है, डीआरडीओ का लोगो, लोगो क्या है, तमसो मा ज्योतिर्गमय। तो ये भी हमें कहाँ से देखने को मिलता है? बृहदारण्यक उपनिषद में ही देखने को मिलता है। आगे और बात कर लेते हैं अथर्ववेद। अथर्ववेद और अथर्ववेद का जो उपनिषद है, अथर्ववेद का, तो मुंडकोपनिषद, इसी में यज्ञ को, यज्ञ का जो तुलना किया गया है वो टूटी फूटी नाव से किया गया है। यज्ञ की तुलना टूटी नाव से किस उपनिषद में देखने को मिलता है? तो मुंडकोपनिषद। किसमें? मुंडकोपनिषद। एक कठोपनिषद यम नचिकेता से संबंधित है और मुंडकोपनिषद में यज्ञ को, यज्ञ, यज्ञ की तुलना टूटी फूटी नाव से की गई है। और मुंडकोपनिषद में ही सत्यमेव जयते, ये बहुत क्वेश्चन बार बार आता है हर एग्जाम में, one day, PCS, TGT, PGT सभी में ये आता है। तो इसको अपने दिमाग में घुसा लो कि ये अथर्ववेद में, अथर्ववेद का ही, यानी कि अथर्ववेद का जो उपनिषद है मुंडकोप उपनिषद, उसी के अंतर्गत सत्यमेव जयते का उल्लेख किया गया है। आगे बात करते हैं थोड़ा सा और, तो उपनिषद श्रृंखला में किसे, ईशावास्य उपनिषद जो है, ईशावास्य उपनिषद, उसको प्रथम स्थान दिया गया है। इसमें ईश्वर के गुणों का वर्णन किया गया है, अधर्म का त्याग का उपदेश दिया गया। इसी प्रकार से छांदोग्य उपनिषद को सबसे प्राचीन माना जाता है, ठीक है। इसे पंचम वेद के नाम से भी जाना जाता है, पीछे हमने बात कर ही लिया है। अगला क्वेश्चन है, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड का मिलान करना है, तो इसको हम देख लेते हैं। इस एक तरफ सूची फर्स्ट में नरेश दिया गया है, दूसरे में राज्य दिया गया है। अश्वपति परीक्षित, निचछु, निचछु और प्रद्योत महासेन। तो एक एक करके इसका हम देख लेते हैं। जो अश्वपति है, जिस जो संबंध है अश्वपति नरेश का, तो किससे संबंधित है अश्वपति नरेश? ये संबंधित है कैकेय से, कैकेय राज्य से संबंधित है, यानी कि कैकेय के राजा कौन थे? अश्वपति थे। इसी प्रकार से जो राजा परीक्षित हैं, राजा परीक्षित जो है ये कुरु जनपद से संबंधित है। इनका उल्लेख हम देखने को पाते हैं कहाँ पे? ऋग्वेद में। ऋग्वेद में और अथर्ववेद में दोनों जगह राजा परीक्षित का उल्लेख हुआ है। निचछु, निचछु जो है ये अवंती के राजा थे, ठीक है। इसी प्रकार से आ, और निचछु, एक मिनट दोस्तों रुके रहो, अभी हम बात करते हैं, बताते हैं। हाँ, तो इसमें जो है बात हम कर रहे थे, यहाँ पे जो है पहले अशुप अश्वपति किसके राजा हैं? कैकेय राज्य के राजा थे। और राजा परीक्षित जो हैं वो कहाँ के थे? वो कुरु के राजा थे। और निचछु जो राजा थे वो वत्स वत्सभूम के राजा थे। और प्रद्योत महासेन जो हैं ये अवंती के राजा थे, यानी कि चौथे का पहला सही है। तो पहले का दूसरा, दूसरे का तीसरा और तीसरे के चौथा, चौथे का पहला। तो इसमें ऑप्शन देख लेते हैं कौन सा सही है। तो ऑप्शन अगर देखें, ए में दिया है पहले का दूसरा, दूसरे का तीसरा, तीसरे का चौथा, चौथे का पहला, तो ऑप्शन ए ही इसमें सही है। अब अगले क्वेश्चन के बारे में हम बात करते हैं। अगला क्वेश्चन दिया है, इसमें कह रहा है निम्न वक्तव्यों पर विचार कीजिए। क्या? निम्न वक्तव्यों पर विचार कीजिए। ये दो वक्तव्य दिए गए हैं। कथन है ए, कथन ए में कहा है सिंधु तथा सिंधु तथा हिंदुकुश के मध्य पड़ने वाला पड़ने वाले भूभाग को सांस्कृतिक दृष्टि से लगभग पूरे हिंदू काल में भारत का हिस्सा कहा जा सकता है। ठीक है, यानी कि ऋग्वैदिक काल में हिंदू काल उसी को कहा गया। ऋग्वैदिक काल में जो सिंध और हिंदुकुश हैं ये पूरा हिस्सा भारत का कहा जा सकता है। इसी प्रकार से ऋग्वेद में कुंभा, क्रुमु और गोमल नदियों के उल्लेख से कोई संदेह नहीं रह जाता, नहीं रहता कि इंडो आर्यन का अफगानिस्तान से गहरा संबंध था। इंडो आर्यों का गहरा संबंध कहाँ से था? अफगानिस्तान से, क्योंकि कुंभा जो है काबुल की, काबुल नदी को कहा जाता है। तो इस प्रकार ये जो दोनों कथन और कारण है ये दोनों सही हैं और कथन कथन ए की व्याख्या आर करता है, यानी कि कारण जो है वो व्याख्या इसमें कर रहा है। ऑप्शन कौन सा इसमें सही है? ए ही इसमें ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें अब कह रहा है कि यदु हम्म इसमें है ऋग्वेद में यदुजन का अधिकतर किसके साथ युग्म बन, बना है, यानी कि यदु जो थे वो किसके साथ रहते थे, ठीक है, या युग्म यानी कि जोड़ा या साथ, ठीक है, किसके साथ यदु का जोड़ा था। तो इसमें ऑप्शन है अनु, द्रुहु, पुरु और तुर्वस। तो यदु जो थे वो तुर्वस से ज़्यादा घनिष्ठ थे। क्या? तुर्वस से ज़्यादा घनिष्ठ थे। ऑप्शन इसमें सी सही है। और ये भी आर्य ही कबीला है, अनु, द्रुहु और पुरु। पुरु पुरु जो है ये मध्य देश में यानी कि सरस्वती के किनारे, सरस्वती नदी के किनारे रा, राज्य क्षेत्र पर राज्य करते थे। और अणु और द्रुहु, अनु और द्रुहु ये पश्चिमी पश्चिमी भाग पे यानी कि लगभग में पंजाब और राजस्थान के क्षेत्रों पर इनका अधिकार था, अणु अनु और द्रुहु का। अब बात करते हैं आगे। शतपथ ब्राह्मण संबंधित है ऋग्वेद से, यजुर्वेद से, सामवेद से, अथर्ववेद से। तो अभी हम पीछे बात कर चुके हैं शतपथ ब्राह्मण जो किसका ब्राह्मण है, यजुर्वेद का। किसका? यजुर्वेद का ये ब्राह्मण है। तो कृष्ण, ये शतपथ यजुर्वेद दो भागों में बटा है, कृष्ण यजुर्वेद और शुक्ल यजुर्वेद। तो कृष्ण यजुर्वेद का जो भाग है वो शतपथ ब्राह्मण है। कृष्ण यजुर्वेद का जो भाग है मतलब कृष्ण यजुर्वेद कृष्ण यजुर्वेद यजुर्वेद के भाग के अंतर्गत ही शतपथ ब्राह्मण आता है। और तैत्तिरीय उपनिषद जो है, तैत्तिरीय उप ब्राह्मण, ठीक है, वो शुक्ल पक्ष के अंतर्गत आता है, ठीक है। अब आगे बात करते हैं, ये देखो शतपथ ब्राह्मण में कौन क्या क्या उल्लेख हुआ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और आगे ये क्वेश्चन बहुत पूछा जा सकता है और पूछा भी जाएगा, ऐसा दो राय नहीं है। तो शतपथ ब्राह्मण के बारे में देख लीजिए आप। अगर आप हमारे lecture को नहीं देखे हैं तो हमारे चैनल पर जाके एक प्लेलिस्ट है जिसका नाम है एस प्राचीन इतिहास, उसमें ये सब lecture उस उस lecture मतलब एशियंट हिस्ट्री वाले प्लेलिस्ट में ही ये सारे lecture आपको देखने के मिल, आपको देखने को मिलेगा। उसमें एक एक टॉपिक है ऋग्वैदिक काल, तो ऋग्वैदिक काल के ही अंतर्गत आपको ये टॉपिक देखने को मिलेगा शतपथ ब्राह्मण। तो आप वहाँ पे जाके उस lecture को पूरा पढ़ लें, कंटेस्ट कर लें। तो शतपथ ब्राह्मण में कौन कौन से क्या क्या उल्लेख हुआ है? जल प्लावन की कथा तथा मत्स्य, ये शतपथ ब्राह्मण में इसका उल्लेख है। च्यवन सुकन्या जो थी इसका भी उल्लेख है। इंद्र और वृत्र युद्ध का भी उल्लेख है शतपथ ब्राह्मण में। पुरूरवा उर्वशी का भी उल्लेख शतपथ ब्राह्मण में देखने को मिलता है। और क्या जो नर्मदा नदी है उसको रेवा के नाम से जाना जाता था। कहाँ, कब? ऋग्वैदिक काल में। इस ऋग्वैदिक काल में नर्मदा नदी को रेवा के नाम से जान, जाना जाता था। अभी ये क्वेश्चन आया नहीं है और किसी किताब में भी ये क्वेश्चन बहुत रेयर केस में किसी किताब में ये रेवा नाम का शब्द आपको देखने को मिलेगा। तो आप यहाँ पे कंटेस्ट कर लें, हो सकता है आपको इस एग्जाम, आने वाले एग्जाम TGT PGT में ये क्वेश्चन देखने को मिल सकता है कि रेवा का अब आधुनिक अर्थ है तो नर्मदा नदी, ठीक है। तो इसमें ये यही चार पांच भाग जो है ये शतपथ ब्राह्मण में उल्लेख हुआ है। जैसे जल प्लावन अर्थात जब भगवान विष्णु मछली का मत्स्य का अवतार लिए थे और पूरे विश्व को जलमग्न कर दिए थे, कुछ कुछ ही मुनि को बचा के पर्वत पे लेकर गए थे, सोम पर्वत पे ले जाके छोड़ दिए थे, ठीक है। तो यही है जल प्लावन की कथा। च्यवन च्यवन सुकन्या यानी कि एक ऋषि थे च्यवन, ये बूढ़े हो चुके थे तो सुकन्या इनसे विवाह करने के लिए डटी थी, तो इनको भगवान ने भगवान ने च्यवन ऋषि को श्राप मुक्त कर दिया, जिसके कारण ये फिर से एक नवयुवक बालक के रूप में देखने लगे और दोनों आपस में शादी कर लिए। इसी प्रकार से पुरूरवा उर्वशी का भी उल्लेख हमें देखने को मिलता है शतपथ ब्राह्मण में। अब हम आगे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है सूची फर्स्ट और सूची सेकंड में सुमेलित करना है, ठीक है। सूची फर्स्ट में क्या वेद दिया गया, सूची सूची सेकंड में उसके ब्राह्मण दिए गए हैं। तो ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद देख लेते हैं एक एक करके। तो ऋग्वेद का जो ब्राह्मण है ऐतरेय और कौशितकी, कौशितकी जो ब्राह्मण और ऋग ऐतरेय जो ब्राह्मण है ये ऋग्वेद से संबंधित है, यानी कि एक का तीसरा। और सामवेद, इसी प्रकार से यजुर्वेद, अभी बात किए थे यजुर्वेद जो शतपथ ब्राह्मण, जलप्लावन की कथा, पीछे ही जस्ट जलप्लावन की कथा और पुरूरवा उर्वशी का कथा और रेवा का कथा, तो ये सभी जो है शतपथ ब्राह्मण यानी कि यजुर्वेद का ये यजुर्वेद का जो ब्राह्मण है कौन सा है, शतपथ ब्राह्मण और ऐतरेय ब्राह्मण, तैत्तिरीय ब्राह्मण, ये सब आपको यजुर्वेद के ही ब्राह्मण देखने को मिलेंगे, ठीक है। इसी प्रकार से साम अथर्ववेद का जो ब्राह्मण है कौन सा, अथर्ववेद का गोपथ ब्राह्मण है और सामवेद का पंच विष ब्राह्मण है। तो इसमें ऑप्शन देख लीजिए, पहले का तीसरा, तो पहले का तीसरा बी में, बी में और सी में ऑप्शन में दिया गया है, और दूसरे का चौथा यानी कि सामवेद का पंचविश ब्राह्मण, तो यानी कि इसमें ऑप्शन सी सही है। और तीसरे का दूसरा सी का दूसरा दिया गया है यजुर्वेद का शतपथ ब्राह्मण और अथर्ववेद का गोपथ ब्राह्मण, ठीक है। इस प्रकार इसमें ऑप्शन जो सही है कौन सा है, सी सही है। एक बार आप इसको देख लीजिए और इसको अपने दिमाग में एकदम कंठस्थ कर लीजिए, क्योंकि ये क्वेश्चन बार-बार पूछा जाता है। अब आगे क्वेश्चन के बारे में हम बात कर लेते हैं। इसमें कह रहा है कि इसमें क्या कह रहा है कि किसने किसे निरुक्त की प्रेरणा कहा जाता है, बादरायण को, यास्क को, पतंजलि को, पाणिनि को। तो निरुक्त किसे कहा गया है, प्रेरणता किसे, निरुक्त का प्रेरणता किसे कहा गया है, यास्क को। निरुक्त को किसने लिखा था, यास्क ने लिखा था, ठीक है। पतंजलि योग गुरु जो थे और पाणिनि यानी कि पतंजलि महाभाष्य के रचना किए थे, ठीक है, पतंजलि जो है, और पाणिनि सांख्य दर्शन, ठीक है।
वाद वादरायण उत्तर मीमांसा का वर्णन, जो उत्तर मीमांसा का यानी लेख या कृत लिखे हैं वा, बादरायण है। अब हम बात करते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा गंगा यमुना नदियों का हमें सर्वप्रथम उल्लेख उल्लेख मिलता है ऋग्वेद में, अथर्ववेद में, शतपथ ब्राह्मण में या छांदोग्य उपनिषद में। तो ऋग गंगा यमुना जो नदी है इसका जो उल्लेख है सर्वप्रथम हमें कहाँ मिलता है? ऋग्वेद में। इन्हीं जो चार वेद हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, इन्हीं को ही हम संहिता कहते हैं। चारों वेदों को ही हम संहिता के रूप से जाने जाते हैं। और त्रिवेद किसे कहते हैं, यानी कि वेद त्रयी किसे कहते हैं? ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद। अथर्ववेद को निम्न निम्न यानी कि निम्न क्वालिटी का वेद कहा गया है या सबसे सबसे बाद में लिखे लिखा गया है, इसीलिए इसे वेद त्रयी के अंतर्गत नहीं रखा जाता है। इस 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 क्वेश्चन को अपने दिमाग में ही ठूंस लो या घुसा लो दोस्तों। अब कह रहा है कौशितकी ब्राह्मण संबंधित है, तो ऋग्वेद ऑप्शन, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। अभी बात किए थे हम कौशितकी और ऐतरेय जो ब्राह्मण है वो किससे संबंधित है? ऋग्वेद से संबंधित है। ठीक है, किससे संबंधित है? ऋग्वेद से संबंधित है। अभी हम जो ब्राह्मण हैं सबका एक बार पूरा ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद सभी का ब्राह्मण एक जगह पे देखेंगे। अभी आगे चलते हैं फिर। ये है, देख लीजिए यहाँ पे पूरा इसका चर्चा हुआ है, हमने इसको लिया है यहाँ पे। तो ऋग्वेद में जो ब्राह्मण है कौन कौन से? ऐतरेय ब्राह्मण, कौशितकी ब्राह्मण। इसको आप क्या करें, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। अगर इस lecture को बढ़िया से आप याद कर ले जा रहे हैं या बढ़िया से अपने दिमाग में घुसा ले जा रहे हैं तो आपको कोई भी रोक नहीं सकता है क्या TGT PGT पास करने पास करने में। ठीक है, कोई भी आपको नहीं रोक पाएगा TGT PGT पास करने। तो आप आराम से ही पास कर सकते हैं अगर हमारे इस जो सीरीज चला रहे हैं practice set का अगर देख ले जाते हैं, क्योंकि हम बीच बीच में जो मेन मेन व्याख्या है या इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उनका हम यहाँ पे बीच बीच में वर्णन करते हुए चल रहे हैं। सामवेद, सामवेद का पंचविश ब्राह्मण या टांडा ब्राह्मण, पंचविश को ही टांडा ब्राह्मण के नाम से जाना जाता है, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। षष्ठविश, पंचविश मतलब पचास बीस, यानी कि जिसमें पचास अध्याय, पंचविश, बीस मतलब अध्याय, ठीक है, जिसमें पचास अध्याय हो उसे पंचविश के नाम से जानते हैं। और षष्ठविश बीस जिसमें साठ साठ अध्याय हो उसे षष्ठ बीस बीस के नाम से जानते हैं। जैमिनीय ब्राह्मण और तै जैमिनीय ब्राह्मण यानी कि पंचविश, षष्ठविश और जैमिनीय ब्राह्मण, ये तीनों किसके हैं? सामवेद के ब्राह्मण हैं, ठीक है। और इसी प्रकार से हम यजुर्वेद का देख लेते हैं।
तो यजुर्वेद का जो ब्राह्मण है, तैत्तिरीय ब्राह्मण, शतपथ ब्राह्मण, ईशोपनिषद, मैत्रायणी उपनिषद, कठोपनिषद, जिसमें यम नचिकेता का उल्लेख है, और तैत्तिरीय उपनिषद। ये किसके उपनिषद हैं? ये उपनिषद हैं आपके यजुर्वेद के उपनिषद हैं। इसको अपने दिमाग में एकदम घुसा लो दोस्तों। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें है क्वेश्चन, हाँ ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी क्वेश्चन आपको किसी भी एग्जाम में पूछ सकता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट कह रहा है the Arctic home in the Vedas, the Arctic home in the Vedas, Vedas का लेखक कौन है? तो डेविड फ्राले, बीजी तिलक, बाल गंगाधर तिलक, केदारनाथ शास्त्री, बेनी प्रसाद। तो इसके जो लेखक हैं बीजी तिलक हैं। इसमें बताया है, यानी कि बाल गंगाधर तिलक ने बताया है इस, इस, इस पुस्तक में कि जो आर्य का मूल स्थान है वो आर्कटिक क्षेत्र है। कौन सा? आर्कटिक क्षेत्र। आर्कटिक क्षेत्र को आर्य का ही मूल स्थान कहा गया है। तो ये किसने कहा है? बाल गंगाधर तिलक। अब कह रहा है कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है। ठीक है, कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो संग्रहित हित्री, हित्री तो कोषाध्यक्ष ये सही है। भाग दुग्ध दुग्ध राज कर वसूल करने वाला अधिकारी भागदुग्ध कहलाता था, ये भी सही है। पालागल, पालागल को दूत, तो ये भी सही है। ये उत्तर वैदिक काल में, उत्तर वैदिक काल में पालागल यानी दूत को पालागल कहा गया है, और ऋग्वैदिक काल में अस्पस के नाम से जाना, दूत को अस्पस के नाम से जाना जाता था। ठीक है, वह वाताचारण यही गलत है। ठीक है, इसमें ऑप्शन डी ही सही है, सही सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है सही सुमे, सुमेलित, इसमें भी सही सुमे, सुमेलित नहीं है। एक ऑप्शन कौन सा है? वैदिक साहित्य, तो वैदिक साहित्य से ही धर्म सूत्र संबंधित है, सही है। पुराण जो है मन मन मननोत्तर, मननोत्तर जो है पुराण से संबंधित, ये भी सही है। बौद्ध साहित्य में मंजूश्री मूल कल्प का उल्लेख हुआ है, ये भी सही है। पाणिनि और महाभाष्य, अभी हम बताए थे ना कि पतंजलि ने महाभाष्य का महाभाष्य को लिखा था, ठीक है। तो इस प्रकार ये ऑप्शन गलत है, ये सही सुमेलित नहीं है। आगे बात करते हैं, किस नदी को, इसमें कह रहा है किस नदी को, किस नदी को ऋग्वेद में किस नदी को अम्बितमे, नदीतमे और देवीतमे कहा गया है? तो सिंधु, वितिस्ता, परुष्णी, सरस्वती, ये जीआईसी में आ चुका है। तो इस सरस्वती नदी को ही क्या अम्बितमे, नदीतमे और देवीतमे कहा गया है ऋग्वैदिक काल में। ये बहुत पवित्र नदी है, ऋग्वैदिक काल की सबसे पवित्र नदी कौन है? सिंधु नदी, ठीक, ओ सॉरी सरस्वती नदी, ठीक है। वितिस्ता, परुष्णी अर्थात रावी, परुष्णी जो है इस ये रावी, इसका आधुनिक नाम है रावी नदी। सिंधु जो जान ही रहे हैं, सतुद्री नदी। वितिस्ता को झेलम, झेलम जो है झेलम को ऋग्वैदिक काल में वितिस्ता के नाम से जानते थे। अगला क्वेश्चन, इसमें कहा गया है कि बृहदारण्यक उपनिषद में अजातशत्रु को कहाँ का राजा, कहाँ का राजा कहा गया है? तो काशी, कोसल, अंग और मगध। तो अजातशत्रु को कहाँ का राजा कहा गया है? तो अजातशत्रु को काशी का राजा कहा गया है, ठीक है। कहाँ? बृहदारण्यक उपनिषद में। अब इसमें कह रहा है ऋग्वेद में, ऋग्वेद में, ऋग्वेद में क्या? ऋग्वेद में निम्नलिखित पशुओं का, निम्नलिखित पशुओं में से किसका उल्लेख हुआ है ऋग्वेद में? गाय, अश्व, बकरी, भैंस। तो इन सभी का उल्लेख हुआ है। तो ऑप्शन देख लेते हैं कौन सा सही है। इसमें चारों ऑप्शन सही है। कौन? ऑप्शन डी, एक दो तीन चार, ठीक है। अगला क्वेश्चन, शूलगव यज्ञ किसके लिए किया जाता था? शूलगव जो यज्ञ है वो रुद्र के लिए किया जाता था। रुद्र यानी कि ऋग्वैदिक काल में भगवान जो शिव का प्राकृतिक रूप है वो रुद्र के रूप में, भगवान शिव को रुद्र के नाम से जाना जाता था। यानी कि भगवान शिव का प्राकृतिक रूप क्या है? रुद्र है। ये क्वेश्चन आ सकता है। ऋग्वेद में पचास ढाई सौ बार वर्णन किया गया है। दूसरे महत्वपूर्ण देवता वरुण है। विष्णु का जो उल्लेख है ये उत्तर वैदिक काल में आके देखने को मिलता है। तो ये क्वेश्चन भी इम्पोर्टेंट है। ये कह रहा है इंद्र महाभिषेक महाभिषेक का विवरण दिया गया है इंद्र, ठीक है, शतपथ ब्राह्मण में, ऐतरेय ब्राह्मण में, अथर्ववेद ब्राह्मण में या ऋग्वेद में। तो ऑप्शन इसमें अगर हम देखें डी, तो डी ही इसमें सही है, ऋग्वेद में ही इसका उल्लेख है इंद्र महाभिषेक। इसे अपने दिमाग में दोस्तों छाप लो। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें कहा गया है कि उद्दालक अरुणी और उसके पुत्र श्वेतकेतु के बीच ब्रह्मा एवं आत्मा का अभित्रता के विषय में प्रसिद्ध वार्तालाप किसमें वर्णित है? तो कौन कौन से है? श्वेताश्वर, श्वेता, श्वेताश्वतर उपनिषद, केन उपनिषद, छांदोग्य उपनिषद या मुंडक उपनिषद। तो इसमें जो अरुणी और श्वेतकेतु का जो वार्तालाप है वो छांदोग्य उपनिषद में देखने को हमें मिलता है। बहुत मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे दिमाग में छाप लो, ये क्वेश्चन इस बार हो सकता है आ जाए। अविवाहित कन्या का पुत्र किस शब्द से जाना जाता था? यानी कि कोई महिला अगर मान लो कोई अविवाहित कन्या हो और वो एक पुत्र को जन्मे तो किस नाम से जाना जाता था? उसको हम कानीन के नाम से कहते थे। क्या? कानीन, कानीन, इसे दिमाग में घुसा लो।
वैदिक काल में ग्राम का मुखिया, ग्राम का मुखिया कौन होता था? विश्वपति, गृहपति, गणपति या ग्रामीणी? तो ग्रामीणी ही ग्राम का मुखिया कहलाता था ऋग्वैदिक काल में। ऑप्शन डी इसमें सही है। विश्वपति, गणपति और गृहपति, ये ऋग्वैदिक काल में राजा जो होता था वो उपाधि, राजा का उपाधि है। विश्वपति, गणपति और गृहपति, ठीक है। आगे हम बात करते हैं, इसमें कहा है, क्या कहा है, अंग राज्य का सर्वप्रथम उल्लेख हुआ है शतपथ ब्राह्मण में, अथर्ववेद में, अंगुत्तर निकाय में या भगवती सूत्र में? तो अंग राज्य का जो सर्वप्रथम उल्लेख हुआ है अथर्ववेद में हुआ है, ऑप्शन बी सही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन। अब दोस्तों इसमें ना हम आपको जो अभी बताए थे कि यज्ञ, यज्ञ के बारे में थोड़ा सा आप देख लीजिए, जूम कर रहे हैं हम। तो यज्ञ जो होता था ऋग्वैदिक काल में किस प्रकार से होता था? राजसूय यज्ञ जो है, क्या राजसूय यज्ञ जो है वो किस काल में होता था? राजसूय यज्ञ, राजसूय यज्ञ किसके लिए किया जाता था? तो वो किया जाता था राज्याभिषेक के लिए। इसी प्रकार वाजपेय जो है ये जो यज्ञ किया जाता था सौर प्रदर्शन के लिए। अश्वमेध जो है राजनीति विस्तार के लिए किया जाता था। और अग्निष्टोम जो है देवताओं को प्रसन्न करने के लिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अग्निष्टोम यज्ञ किसके लिए किया जाता था? तो देवताओं को प्रसन्न करने के लिए क्वेश्चन भी आ चुका है। ये चारों क्वेश्चन आ चुके हैं बहरहाल। तो यूपी TGT पीजीटी के लिए या नेट जेआरएफ के लिए बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है यज्ञ से संबंधित, इसे अपने दिमाग में छाप लो भी, ठीक है। आठ प्रकार के क्या, आठ प्रकार के इसी तरीके से अष्टविवाह हमें ऋग्वेद में देखने को मिलता है। ब्रह्मदेव, आर्य, प्रजापति, असुर और ठीक है। अब हम बात करते हैं दोस्तों आगे। अब अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा जो है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ वेदों और या श्रुतियों के अंग नहीं थे? इसमें चार दिए हैं ऑप्शन, कौन सा ऐसा है जो वेदों या श्रुतियों के उदाहरण नहीं है, ठीक है। तो संहिता, ब्राह्मण, उपनिषद, पुराण। तो पुराण जो है यही ऑप्शन इसमें सही है। जो वेद यानी कि श्रुतियों का अंग नहीं है कौन? पुराण नहीं है। संहिता, चारों वेदों को संहिता कहा जाता है और संहिता का ही भाग ब्राह्मण है और उपनिषद, अरण्यक, ब्राह्मण, उपनिषद, ये तीनों संहिता के ही भाग हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है प्रस्थान त्रयी, प्रस्थान त्रयी में सम्मिलित नहीं है। निम्नलिखित में से कौन प्रस्थान त्रयी में सम्मिलित नहीं है? भगवत गीता, भागवत, उपनिषद, ब्रह्मसूत्र। तो इसमें अगर हम देखते हैं तो भागवत जो है ये नहीं संबंधित है किसमें? प्रस्थान त्रयी से।
प्रस्थान त्रयी से भागवत संबंधित नहीं है, क्योंकि भागवत एक धर्म है, लेकिन भगवत गीता, उपनिषद और ब्रह्मसूत्र ब्रह्मसूत्र ये सब एक कृत्य हैं। इसी प्रकार नेक्स्ट क्वेश्चन के बात बारे में हम बात करते हैं। करा शुल्क, शुक्ल यजुर्वेद, क्योंकि यजुर्वेद के दो भाग हैं, कौन? कृष्ण यजुर्वेद और शुक्ल यजुर्वेद। तो कह रहा है शुक्ल यजुर्वेद का कौ, की कौन संहिता है? यह बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे दिमाग में छाप लो एकदम से। कह रहा है शुक्ल यजुर्वेद का संहिता है काठक, मैत्रायणी, तैत्तिरीय या वाजसनेही, ठीक है, वाजसनेही। तो इसमें जो ऑप्शन है ऑप्शन डी ही सही है, वाजसनेही जो है शुक्ल यजुर्वेद का क्या है? ब्राह्मण है। क्या? शुक्ल यजुर्वेद का जो ब्राह्मण कौन है? वाजसनेही संहिता है, ठीक है। वाजसनेही संहिता क्या? वाजसनेही संहिता किसका भाग है? यजुर्वेद का ही, यानी कि ब्राह्मण है, ठीक है। इसी प्रकार से ये तो शुक्ल यजुर्वेद हुआ, कृष्ण यजुर्वेद का कौन सा ब्राह्मण है? तो शतपथ ब्राह्मण कृष्ण यजुर्वेद का, कृष्ण, कृष्ण यजुर्वेद का ब्राह्मण है, ठीक है। तैत्तिरीय, तैत्तिरीय भी यजुर्वेद का ही है। आगे बात करते हैं, अब देख लीजिए सामवेद, ये इंपॉर्टेंट है थोड़ा सा, यहाँ पे हमने इसी इसीलिए इसको रख लिया है। तो सामवेद के तीन पार्ट हैं या तीन वाचनाएं हैं। कौन कौन से? सामवाद को सा, सामवेद को तीन भागों में बांटा गया है, कोथुम संहिता, जैमिनीय संहिता और रामायणीय संहिता, ठीक है। इसमें जो कोथुम संहिता है इसी की सबसे ज़्यादा इसमें प्रसिद्धि है, यानी कि सबसे ज़्यादा जो प्रसिद्ध है वो कोथुम संहिता ही है। ये गुजरात, इससे संबंधित राज्य भी संबंधित है, जैसे कोथुम से गुजरात, कोथुम संहिता से गुजरात, जैमिनीय संहिता से कर्नाटक और रामायणीय संहिता से महाराष्ट्र। अब आगे क्वेश्चन बात करते हैं, इसी में ही क्या कहा, श्याम अयस, श्याम अयस और कृष्ण अयस। जैमिनीय ब्राह्मण में श्याम अयस, कृष्ण अयस को लोहे के रूप में प्रयोग किया गया है। स्त्रियां जो बुनाई का कार्य करती थीं उत्तर वैदिक काल में, उन्हें पेशकरी के नाम से जाना जाता था, लेकिन ऋग्वैदिक काल में सिरी के नाम से, क्या सीरी, छोटा छोटा सा है वो पे उस पे मात्रा छोटी ई और री, री पे बड़ी मात्रा सीरी। तो सीरी ऋग्वैदिक काल में जो स्त्रियां बुनाई का कार्य करती थी उन्हें सीरी के नाम से जाना जाता था। इसे दिमाग में घुसा लो। अगर आप lecture को नहीं देखे हैं तो lecture आप देख सकते हैं पीछे वाला। अब क्वेश्चन नहीं है दोस्तों, कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट नोट्स हैं जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं, इसीलिए इसको हम बता रहे हैं। आगे देख बताते हैं थोड़ा सा। शतपथ ब्राह्मण में सुत एवं ग्रामणी, क्या सुत एवं ग्रामणी को अराजनोराजकृत यानी किसे? सुत, सुत को अराजनो अराजनोराजकृत कहा गया है और ग्रामीणी, ग्रामीणी को राजनोराजकृत कहा गया है, ठीक है। अथर्ववेद में एक जगह सभा के सदस्यों को, सभा के सदस्यों को नरिष्टा कहा गया है। तो ऑप्शन दे, क्वेश्चन ये देगा नरिष्टा का शाब्दिक अर्थ है सभा के सदस्य, वहां पे ऑप्शन रहेगा, ठीक है। अगला, जो राजा होता था ऋग्वैदिक काल में वो सर्वभूमिपति, सर्वजनीन, उत्तर वैदिक काल में, सॉरी उत्तर वैदिक काल के ये राजा क्या उपाधि लेते थे उत्तर वैदिक काल में? सर्वभूमिपति, सर्वजनीन, एक राट जैसे उपाधि लेते थे और राज्याभिषेक के लिए यज्ञ करवाने लगे। कब? उत्तर वैदिक काल में, ठीक है। उत्तर वैदिक काल के ही थोड़ा सा आप देख लीजिए, मध्य देश, जो अभी मध्य देश उत्तर वैदिक काल में किसे कहा जाता था? कुशीनगर जो क्षेत्र है उसे मध्य देश के नाम से जानते थे। पूर्वी, पूर्वी देश मगध और अंग के अंतर्गत आता है, पश्चिमी देश के अंतर्गत दिल्ली और पंजाब आता है, उत्तर देश के अंतर्गत गांधार और दक्षिण देश के अंतर्गत पुलिद, ठीक है, यानी कि मध्य उड़ीसा जो भाग है वो दक्षिण देश के अंतर्गत आता था। तो उत्तर वैदिक काल में देश, देश, उपाधि, यज्ञ और क्षेत्र ये है। तो एक एक करके इसमें आप चर्चा हम आपको बता देते हैं। जो मध्य देश है, मध्य देश का जो राजा होता था वो कौन सा उपाधि लेता था? राजा का उपाधि लेता था। और कौन सा यज्ञ करता था? राज्य सुई यज्ञ करता था। आधुनिक क्षेत्र मध्य देश जो है, मध्य देश का जो अभी आधुनिक क्षेत्र है उसे कुशीनगर, ठीक है। पूर्व देश का जो राजा होता था वो सम्राट का सम्राट का उपाधि लेता था, जैसे सम्राट अशोक, तो मगध, मगध में ही वो उधर शासन करता था ना, पूर्वी ही, यानी पूर्वी भाग में ही, पूर्वी देश में ही शासन करता था। तो इसलिए उधर के जो लोग होते थे राजा, उस सम्राट का उपाधि लेते थे। और यज्ञ कौन सा करते थे? वाजपेय यज्ञ। पश्चिमी देश के जो राजा स्वराट की उपाधि लेते थे और अश्वमेघ यज्ञ करते थे। दिल्ली पंजाब का जो क्षेत्र है ये पश्चिमी देश कहलाता था उत्तर वैदिक काल में। और उत्तर वैदिक काल में जो गंधार देश है वो उत्तर देश के नाम से जाना जाता था, क्योंकि गांधार अगर देखिए तो ऊपर ही है, हमारे नक्शे में अगर देखते हैं तो ऊपर ही आपको दिखाई देगा पाकिस्तान में, ठीक है, गांधार। ये पुरुष मेघ यज्ञ करते थे। और दक्षिण क्षेत्र में सर्वराट यानी कि सर्वमेघ यज्ञ जो करता था वो दक्षिण क्षेत्र के राजा करते थे। और आधुनिक जो दक्षिण क्षेत्र है वो मध्य उड़ीसा है, ठीक है। अब आगे थोड़ा सा और बात कर लें।
राजत्व का दैवीय सिद्धांत प्रतिपादन कब हुआ? उत्तर वैदिक काल में। कब? उत्तर वैदिक काल में दैवीय सिद्धांत प्रतिपादित हो चुका था और जो जन है वो जनपद में बदल गए थे, ठीक है, उत्तर वैदिक काल में। तथा राजा यही उपाधि लेने लगा, यानी कि सर्वभूमिपति, सर्वजनीन, एक राट। और ऋग्वैदिक काल में गोपति, गोमन्य और गोधूम, ये इस प्रकार का राजा जो है उपाधि लेता था। ऋग्वैदिक काल के कुछ देवता हैं जिन, जिनका संबंध है, जैसे वायुलोक के देवता, भूलोक के देवता, अंतर्जात के देवता, आकाशलोक के देवता। ये क्वेश्चन पीसीएस में भी और यूपी TGT पीजीटी में तो हो ही सकता है, या 90% चांस है कि पूछ ही ले। तो एक एक करके देख लेते हैं। आस-, आकाश लोक के आकाश लोक से संबंधित देवता कौन कौन है? वरुण, मित्र, सूर्य, अश्विनी, पूषण, सावित्री, उषा और विष्णु। ये किसके? आकाश लोक के देवता हैं। वायु लेक, वायु लोक के देवता कौन है? मारुत, वायु, वात, रुद्र और इंद्र, ये वायु देवता हैं। भूलोक के यानी पृथ्वी के देवता कौन है? सोम, अग्नि, पृथ्वी, सरस्वती। और अंतर जगत के देवता कौन है? सरस्वती, ठीक है, ये अंतर जगत के हैं। और बात करते हैं ऋग्वेद में दो जैन तीर्थकर जिन तथा अरिष्टनेम का उल्लेख मिलता है ऋग्वेद में, ठीक है, इसे अपने दिमाग में छाप लो और आप इसको क्या कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट भी इसका ले सकते हैं। ये क्वेश्चन पूछेगा कि भूलोक के देवता कौन थे, इस प्रकार से क्वेश्चन आएगा। भूलोक के देवता कौन थे, वायुलोक के देवता से संबंधित हैं, तो यही सब ऑप्शन में रहेगा, इसे अपने दिमाग में छाप लो। भूलोक, पृथ्वी, सरस्वती, सरस्वती नदी पृथ्वी पे बहती है और पृथ्वी के देव अग्नि, ठीक है, सोम, ये सब क्या है, भूलोक के देवता हैं। वायुलोक के देवता इंद्र, रुद्र, वात, वायु, मारुत, क्योंकि ये पर्यायवाची से ही संबंधित देखिए, और इंद्र, इंद्र को जोड़ लीजिए तो ये पर्यायवाची से ही संबंधित, वायु के पर्यायवाची संबंधित ही ये शब्द हैं। इसी प्रकार ये आकाश लोक के देवता वरुण, मित्र, सूर्य, अश्विन, इसमें वरुण पूछा जा चुका है एक बार कि आकाश के देवता कौन है, तो वरुण, उषा, पूषण, सावित्री, ठीक है। और थोड़ा सा बात कर लेते हैं तो ये ऋग्वैदिक काल में विषामपति, क्या विषामपति, ग्रामिणी, गोपा, गोपति पद यानी कि उपाधि धारण करता था, ये ऋग्वैदिक काल का है। और सर्वजनीन, सर्वभूमपति, ये सब उत्तर वैदिक काल में राजा क्या उपाधि लेता था। और दैवीय प्रतिनिधि इस समय नहीं था, यानी कि दैवीय सिद्धांत अभी ऋग्वैदिक काल में नहीं आया था। ऋग्वेद में ही प्रथम बार गणतंत्र का उल्लेख देखने को मिलता है। राजा का सिर्फ दो ही कर्तव्य होते थे, कौन-कौन से? युद्ध में कबीले का नेतृत्व करना और अपने कबीलों की रक्षा करना। यहाँ पे ये एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रशासन से संबंधित, ऋग्वैदिक के प्रशासन से संबंधित है। तो ऋग्वैदिक काल में और उत्तर वैदिक काल में सबसे छोटी इकाई क्या होता था? कुल या कुटुंब। कुल या कुटुंब उत्तर वैदिक काल और ऋग्वैदिक काल में सबसे छोटी इकाई है। और सबसे बड़ी इकाई अगर पूछ ले ऋग्वैदिक काल में जन है, और उत्तर वैदिक काल में पूछ ले तो जनपद है। क्या? जनपद। उत्तर वैदिक काल में जनपद है और ऋग्वैदिक काल में जन है। इसी के साथ दोस्तों, इसी के साथ इसी के साथ दोस्तों ये lecture समाप्त होता है। नमस्कार, जय हिंद।